नमस्कार दोस्तों तो TATA Power और टाटा मोटर्स के रिगार्डिंग दो बड़ी खबरें हैं एक्चुअली में, और एक कल बहुत बड़ी कॉन्फ्रेंस होने वाली है जिसमें बहुत बड़े बातें निकल के आ सकती हैं। एक्चुअली में नितिन गडकरी उसमें शामिल होने वाले हैं, तो उसके रिगार्डिंग भी खबरें हैं। आज देखिए, जब भी निफ्टी बढ़ेगा ये बढ़ेगा, आप निफ्टी के कॉरस्पॉन्डिंग इसको लेके चलिए, ये तो गारंटीड जाएगा। TATA Power और टाटा मोटर्स ऊपर की तरफ भागेंगे। तो आज सबसे पहले टाटा मोटर्स के रिगार्डिंग क्या बड़ी खबर है, तो कमर्शियल व्हीकल जो मैन्युफैक्चरर है उसमें नंबर वन पे आ गया है टाटा मोटर्स। पिछले साल नवंबर की बात करें तो सत्रह हज़ार सात सौ किए थे सेल किए थे उन्होंने, उसके बाद पच्चीस हज़ार मैन्युफैक्चरिंग है, आठ हज़ार बढ़ी है। मार्केट शेयर पैंतीस परसेंट से बढ़ के अब चवालीस परसेंट हो गया है, मतलब हाफ पहुंचने वाला है। और इलेक्ट्रिक व्हीकल भी कमर्शियल भी सप्लाई करने शुरू कर दिए हैं। और दूसरी खबर जो आई है वो क्या है, ईवी सबमिट होने वाला है, चार बजे मीटिंग है, तो दिन में कुछ नहीं होगा, बट चार बजे ये मीटिंग है, जो भी है सबमिट है, उसमें जो चीफ गेस्ट है, जिनको बोलना है, जिनको इस फ्यूचर के बारे में बताना है इस प्रोस्पेक्टिव, वो कौन है, वो है श्री नितिन गडकरी। तो नितिन गडकरी कल के दिन पे अपना विजन बताए, विजन मैटर करता है, वो विजन मैटर करता है क्योंकि वही बताएंगे कि ईवी के रिगार्डिंग क्या प्लानिंग है, और उस पर TATA Power और टाटा मोटर बहुत डिपेंड करते हैं। तो कल डिस्कस करेंगे कि वो कैसे कमर्शियल व्हीकल और इन सब में ईवी का क्या फ्यूचर है, कितनी गवर्नमेंट, ये सारी न्यूज़ कल निकल के आ सकती हैं। तो ये सारी न्यूज़ आएंगी सब्सिडी के रिगार्डिंग, ईवी व्हीकल्स के रिगार्डिंग। कल नितिन गडकरी इसके बारे में बात करें, पर बिपिन रावत जी की डेथ हो गई है तो कल ये मीटिंग कैंसिल हो सकती है, ये भी हो सकता है, बट होगी नहीं मोस्ट प्रॉब्ली। तो यूएसए मार्केट में भी दो परसेंट अप है आज के दिन टाटा मोटर्स अगेन। तो मैं इस वीडियो में ये भी श्रद्धांजलि देना चाहूँगा बिपिन रावत जी को, जो कि हमारे सीडीएस थे, तो उनके लिए भी श्रद्धांजलि है। और दोस्तों कल के दिन पे नज़र बनाए रखिएगा स्टॉक मार्केट में, इसके रिगार्डिंग भी कुछ बड़ा हो सकता है कि स्टॉक मार्केट थोड़ा रिएक्ट करे इसके रिगार्डिंग।